हाँ उसको चला।
बीमारी होती थी तो आपका इलाज नहीं था।
जय हिंद हिमांशु, हिमांशु मिश्रा लाइव है ना?
साल पैंतीस साल चालीस साल चालीस साल पचास साल सब बीमारी नहीं
जय हिंद। जल्दी जल्दी सारे लोग जुड़िए भाई,
तो
आपकी क्लास फिर शुरू होने वाली है, है ना।
कई सारे जिनको ये आँख की प्रॉब्लम है, आँख मोटे में तो पहले इलाज
जल्दी जल्दी सारे लोग जुड़ जाइए। हिमांशु मिश्रा जय हिंद। जल्दी जल्दी सारे लोग लिंक शेयर कर दीजिए और जल्दी से सारे लोग जुड़ जाइए, है ना। क्लास आपकी फिर शुरू हो गई है। कल के लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ क्योंकि कल हमारी क्लास चल रही थी और बीच में टेक्निकल इशू के कारण हम सिर्फ चार से पाँच, पाँच प्रश्न कर पाए थे और हमारी क्लास अपने आप बंद हो गई थी, है ना। तो आज हम लोग उसी के आगे के जो प्रश्न है उनको शुरू करने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी सारे लोग जुड़ जाइए, सारे लोग जुड़िए और फिर हम लोग शुरू करते हैं अपना वीडियो, है ना। प्रश्नों को देखते हैं कि प्रश्न कहाँ से है कहाँ से नहीं है। तो जल्दी से लिंक शेयर कीजिए और सारे लोग आइए, देखें कि क्या है क्या नहीं। जल्दी जल्दी आइए, सारे लोग लिंक शेयर कीजिए, जल्दी से आइए और लिंक शेयर कीजिए। अपने वर, जल, कल जहां से हम लोग खत्म किए थे आज वहीं से फिर से हम लोग क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे, है ना। कल जहां से खत्म किए थे वहीं से फिर हम लोग शुरुआत करेंगे। तो लिंक को शेयर कीजिए और जल्दी से आइए। यहाँ पे सातवां सीरीज है हमारे प्रश्नों का, जो आपके आगे आने वाले जो एग्जाम हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कुछ दिनों में आपका वाई ग्रुप का एग्जाम लगा हुआ है, आगे जीडी का लगा हुआ है और उसके बाद nda का भी लगा हुआ है। तो मैं ऐसे प्रश्न लेके आ रहा हूं इनमें जो हर एक एग्जाम के लायक हों, है ना। वो nda में भी काम आ सकते हैं, वो आपके जीडी में भी काम आ सकते हैं, वो आपके वाई ग्रुप में भी काम आ सकते हैं और अदर एग्जाम भी है उसमें भी काम आएंगे। ममता वर्मा जय हिंद, जय हिंद। जल्दी से लिंक शेयर कीजिए और सारे लोग जुड़िए, लिंक शेयर करके सारे लोग जुड़िए जल्दी से जल्दी। तो कल हम लोग जब बात कर रहे थे अपने प्रश्नों की श्रृंखला में, तो हमने पहला प्रश्न जो देखा था, आज पहले एक बार रिव्यू ले लेते हैं, जो चार प्रश्न कल हम लोगों ने देखा था उसका आंसर देख लेते हैं क्या क्या सारी चीजें थी, है ना। तो कल जब हम लोगों ने देखा था तो पहला प्रश्न हमारा सदन के दो सत्रों के बीच की जो अधिकतम अधिकतम जो सीमा थी कितने हो सकती है, कितने समय तक आ, हो सकती है, इसके बारे में बात किया था। तो इसका आंसर हमने देख लिया था, क्या था, सिक्स था, छह माह था, है ना। इसका आंसर हम लोगों ने देख लिया था। दूसरा प्रश्न था हमारा, यश मिश्रा जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। सारे लोग जुड़िए, लिंक को शेयर कीजिए और सारे लोग जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए। और सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए सेशन को। उसके बाद हमने लोकसभा में आयोजित की जाने वाली अपेक्षित गणपूर्ति मतलब कोरम के बारे में देखा था, जिसका आंसर सी था, एक बटे दस था, है ना। लिंक को आप मेरे आइडल हैं sir Himanshu Mishra, thank you, thank you, बहुत बड़ी बात आप बोल रहे हैं, थैंक यू। लाइक कर दीजिए सेशन को, है ना। अगले तीसरा प्रश्न हमारा जो था, तीसरा प्रश्न हमने देखा था कि राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति आ, मतलब अध्यक्ष कौन थे, इसके बारे में ये पूछ रहा था। तो इसको मैंने आपसे बताया था कि बदरुद्दीन तैयब जी थे, है ना।
सृजन राय जय हिंद, जय हिंद। जल्दी जल्दी लिंक को शेयर कीजिए, सारे लोग जुड़िए। उसके बाद चलते हैं अपने जहां से कल हम लोगों ने छोड़ा था वहीं पे, जहां पे आपका वीडियो अपने आप बंद हो गया था वहीं पे हम लोग बात करेंगे। चौथा प्रश्न था रमन मैग्सेसे पुरस्कार से संबंधित। मैंने बताया था कि इसको उन्नीस सौ अट्ठावन में पाए थे, पहले भारतीय जो थे वो थे पाने वाले विनोबा भावे। विनोबा भावे से प्रश्न आपके एग्जाम में हमेशा आता है, हमेशा आपके प्रश्न आता है विनोबा भावे से रिलेटेड, है ना। ये था हमारा प्रश्न जहां पे कल हमारी जो सीरीज थी बंद हो गई थी। अब हम शुरू करने वाले हैं अपने कल जहां छोड़े थे वहीं से आज फिर हम लोग शुरुआत करेंगे। सुनील राय, सुनील राय जय हिंद मेरे प्यारे सर, जय हिंद, जय हिंद, बिल्कुल जय हिंद। सेशन को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बच्चे जितने भी हैं जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। मैंने एक चीज आपसे बोला है कि मेरा तीन बजे तो मतलब तीन बजे, तीन बजे आप सारे लोग उपस्थित हो जाया करिए, है ना। तीन से पांच, तीन पांच, तीन पांच तक आप लोग सारे लोग आ जाया करिए, जल्दी से जल्दी आ जाया करिए। आपके सामने प्रश्न है और तुरंत इसका आंसर दीजिए। लाइक करते जाइएगा सेशन के, जो आए लाइक करिए जरूर जरूर सेशन को और शेयर करिए ताकि सारे लोग आ जाए। ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? इसका आंसर आप लोग छापिए, इसका आंसर आप लोग छापिए कि इसका आंसर क्या होगा। क्या वो दादा भाई नौरोजी थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, या बिपिन चंद्रपाल थे, या लाला लाजपत राय थे? आंसर इसका बताइए, आंसर क्या होगा? क्या आंसर ए होगा? ममता वर्मा ए, ममता वर्मा का आंसर ए आ रहा है। आदर्श सिंह जय हिंद, जय हिंद। जल्दी से इसका आंसर दीजिए, इसका आंसर क्या होगा? क्या ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? अभिषेक यदुवंशी बी दे रहे हैं, हिमांशु मिश्रा ए दे रहे हैं, अभिषेक यदुवंशी बी, सृजन राय, सृजन राय का आंसर ए आ रहा है, हिमांशु मिश्रा का भी आंसर ए आ रहा है। तो कल भी हम लोगों ने इसके बारे में बात किया था और जब ये क्वेश्चन आया तो बीच में कुछ टेक्निकल इशू के कारण हमारा वीडियो बंद हो गया था। तो मैंने सोचा कि जो पंद्रह क्वेश्चन आपके बेहतरीन है, ऐसा ना हो कि वो आपसे छूट जाए, इसीलिए मैंने इस वीडियो को फिर से शुरू किया है ताकि आप लोग के पास बेहतरीन प्रश्न पहुंचते रहें। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर सही होगा ए। आपको पता होगा कि अठारह सौ बानवे में, अठारह सौ बानवे में पहली बार ब्रिटिश संसद में चुने जाते हैं दादा भाई नौरोजी, है ना। दादा भाई नौरोजी सबसे पहली बार चुने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं अपना छठवां। छठवां प्रश्न हमारी किसकी बात करता है? ऐसे प्रश्न हमेशा nda के एग्जाम में आते हैं, ऐसे प्रश्न हमेशा जो भी एग्जाम है, चाहे जीडी के एग्जाम हो, चाहे आर्मी के एग्जाम हो, है ना, चाहे क्लर्क वाला हो, चाहे वो वाई ग्रुप का हो, उसमें ऐसे प्रश्न आते हैं। आपसे पूछ रहा है कि अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन थे? जो अर्थशास्त्र पुस्तक है उसके लेखक कौन थे? सेशन को लाइक कर दीजिए सारे लोग, सबसे पहले सेशन को लाइक करिए और इसका आंसर दीजिए। क्या वो मेगन मेगास्थनीज थे या चाणक्य थे, सेल्यूकस निकेटर थे या चंद्रगुप्त थे? काफी लोग का आंसर आया। सृजन राय ए बता रहा है, हिमांशु मिश्रा ए, सृजन राय ए, आदर्श सिंह ए, अभिषेक यदुवंशी बी, सृजन राय का भी आंसर बी आ रहा है।
ये अभिषेक वदंशी बी, सृजन राय बी, हिमांशु मिश्रा ए। जल्दी से इसका आंसर दीजिए, सारे लोग आंसर दीजिए, क्या होगा इसका आंसर। आपको पता ही होगा कि अर्थशास्त्र प्राचीन भारत की बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। ये बुक का नाम भले ही अर्थशास्त्र है, ये बुक का नाम भले ही अर्थशास्त्र है, ये लेकिन बेस्ड है राजनीति विज्ञान से। किससे? राजनीति विज्ञान से। मतलब इसमें शासन प्रशासन के बारे में बात की गई है। किसके बारे में? शासन प्रशासन के बारे में बात की गई है। और किसका शासन प्रशासन? जो मौर्य काल का था। किसका? मौर्य काल के शासन प्रशासन के बारे में, इसके बारे में हमको जानकारी मिलती है। किस पुस्तक से? वो पुस्तक का नाम है अर्थशास्त्र। अंकित पाल जय हिंद, जय हिंद। हिमांशु मिश्रा डी। तो इस पुस्तक का नाम क्या है? पुस्तक का नाम है अर्थशास्त्र। पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक के लेखक हैं बी चाणक्य। चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी थी। चाणक्य का दूसरा नाम कौटिल्य भी है। आप ये चीज ध्यान में रख लीजिएगा। चाणक्य को कौटिल्य भी बोला जाता है, चाणक्य को विष्णुगुप्त भी बोला जाता है, चाणक्य को विष्णुगुप्त भी बोला जाता है। तो चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी थी। अगर आपसे पूछ ले कि मेगास्थनीज ने किस पुस्तक को लिखा था, मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या था, तो याद रखिएगा इस पुस्तक का नाम था इंडिका। क्या था? जो इंडिका बुक है उस बुक को कौन लिखता है? उसको लिखता है मेगास्थनीज। मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम था इंडिका। सारे लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, जितने भी लोग हैं, कम से कम जितने लोग हैं उतनी लाइक तो होनी चाहिए, है ना। तो सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए और सारे बच्चे जुड़िए। जितने भी बच्चे हैं सारे लोग आइए। ये प्रश्न ऐसे ही नहीं है, आपके लिए मेहनत की जाती है ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छा कर सकें, बेस्ट स्कोर लाएं और सिलेक्शन पा सकें, है ना। तो हम लोग इसीलिए लगे रहते हैं ताकि आप सिलेक्शन पाएं। आप सिलेक्शन पाएंगे तो हमारा भी मान बढ़ेगा, आपके घर वाले का बढ़ेगा, आपके गांव का बढ़ेगा, आपके समाज का बढ़ेगा, है ना। अजय कुमार वर्मा जय हिंद, जय हिंद, बिल्कुल जय हिंद। सारे लोग जुड़िए और सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए। आपका फर्ज बनता है कि आप सेशन को लाइक करें, सेशन को शेयर करें, है ना। तो छठवें का आंसर हमारा होगा बी चाणक्य। अर्थशास्त्र पुस्तक को लिखा है चाणक्य ने। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा सातवां, किसकी बात करता है? फ्रांसिस्को डी अल्मेडा कौन था? इसका आंसर दीजिए। क्या वो भारत में अंग्रेजी वायसराय था, भारत में पुर्तगाली वायसराय था, भारत में फ्रांसीसी वायसराय था या भारत में डच वायसराय था? इसका आंसर छाप दीजिए आप लोग। अभिषेक यदुवंशी का सबसे पहले आंसर आया है, वो बता रहे हैं बी, वो आंसर दे रहे हैं बी। अभिषेक यदुवंशी का सबसे पहले आंसर आया है इसका, वो आंसर बता रहे हैं बी।
सृजन राय भी बी आंसर दे रहे हैं, अंकित पाल इसका आंसर सी दे रहे हैं, हिमांशु मिश्रा सी दे रहे हैं, ममता वर्मा बी बता रहे हैं। तो इसका जल्दी से जल्दी आप आंसर छापिए, इसका आंसर क्या होगा। सेशन को लाइक कर दीजिए भाई, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सेशन को लाइक कर दीजिए। तो इसका आंसर चलिए हम बताते हैं आपको कि इसका आंसर क्या होगा। आपको पता होगा कि भारत में सबसे पहले जो यूरोपीय थे, जो किसके, जो जल मार्ग से आए थे, वो कौन थे? पुर्तगाली थे, है ना। घूम के कौन? चौदह सौ अट्ठानवे में आता है Vasco da Gama, Vasco da Gama आता है। उसके बाद कुछ ही सालों बाद क्या होता है कि पुर्तगाली कंपनी भारत में स्थापित हो जाती है। पुर्तगाली कंपनी की क्या हो जाती है? स्थापना हो जाती है। आदर्श सिंह का भी आंसर बी है, श्याम जी यादव का आंसर भी क्या है? बी है। स्थापना हो जाती है। इसी क्रम में, इसी क्रम में फ्रांसी, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा 1505 में, कब? 1505 में पुर्तगाली जो कंपनी है, जो पुर्तगाली कंपनी थी, उसका क्या बनता है? उसका वायसराय बनता है। उसका क्या बनता है? वायसराय बनता है। और कब तक रहता है? 1509 तक। 1509 तक वायसराय बन के रहता है। पुर्तगाली कंपनी का पहला गवर्नर था ये, पहला गवर्नर, पहला वायसराय था। कौन था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। ठीक है, इसने ब्लू वाटर पॉलिसी, क्या? शांत जल की नीति, इसने शांत जल की नीति को अपनाया था। क्या? Blue water policy, blue water policy को कौन लागू करता है? तो वो था फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। आपको पता ही होगा फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने क्या किया था, स्थापना की थी या, या, किसने? शांत जल नीति की, है ना। आगे बढ़ते हैं। सर मैं नया हूं और मुझे navy SSR क्रैक करना है, कृपया मुझे मार्गदर्शन दे। बिल्कुल नए हैं आप, पुराने हैं, जो भी हैं, पढ़ रहे हैं ना, पढ़ रहे हैं, अपना सिलेबस जानिए क्या है क्या नहीं है, सारी चीजें। सबसे पहले तो अपना सिलेबस आप समझिए, आपका सिलेबस क्या है मेंशन किया गया है, है ना। जब सिलेबस जान लेंगे आप तो आपको जानकारी हो जाएगी कि किस तरह की हमको तैयारी करनी है। तो मैंने आपके navy SSR का भी सिलेबस क्या किया हुआ है, वहां पे डिस्कशन किया हुआ है। Vikas Nishad, sorry sir late हो गया आज, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए और सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो आप जाके अपने navy SSR का क्या देखिए, सिलेबस देखिए, फिर सिलेबस के अनुसार अपना जो भी चीजें हैं उसको डिसाइड कीजिए। देखिए लाइट के इशू है, लाइट फिर से कट गई है ना, यही इशू आज चल रहा है इलाहाबाद में। पता नहीं क्या हो गया कि इतनी ज्यादा लाइट कट रही है, इतनी ज्यादा लाइट कट रही है कि कुछ बता ही नहीं सकते। सिलेबस के अनुसार तैयारी कीजिए। बाकी आपके लिए हम लोग तत्पर हैं, आपके लिए बेहतरीन प्रश्न ला रहे हैं ताकि आप पहले क्लास में पढ़ें, क्लास के बाद प्रश्नों को सॉल्व करें ताकि आपकी तैयारी परफेक्ट हो जाए, है ना। इसका प्रश्न मैं बात कर रहा था तो कौन होगा इसका आंसर? आंसर होगा बी, इसका सही आंसर होगा बी। अगर आपसे पूछे कि पुर्तगाली कंपनी का, पुर्तगाली कंपनी का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, तो आप आंसर देंगे अल्बुकर्क।
जो अल्बुकर्क है, जो अल्बुकर्क था वो क्या था? पुर्तगाली कंपनी का वास्तविक संस्थापक था। वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क था। इसने गोवा को जीत लिया था बीजापुर के शासक से। बीजापुर के शासक से गोवा को जीतता है 1510 में कौन? अल्बुकर्क जीतता। यह भी आपसे प्रश्न पूछता है कि किसने गोवा को जीता था, पूछता है किसने गोवा को जीता था बीजापुर के शासक से, तो कौन था वो? अल्बुकर्क था। कब जीतता है? 1510 में। प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि कब कोचीन से राजधानी गोवा बनाई गई, किस वायसराय के टाइम पे? तो पुर्तगाली वायसराय था नीनो डी कुन्हा। क्या नाम था? नीनो डी कुन्हा, जिसने कोचीन से राजधानी स्थानांतरित कर दी थी कहां? गोवा। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान में रख लीजिए, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। अभिषेक हाय बोल रहे हैं, सृजन राय और राजधानी भी बनाया। राजधानी इसने नहीं बनाया था, राजधानी नीनो डी कुन्हा ने बनाया लगभग 1529-30 में। इस चीज को दिमाग में रखिएगा, ये तो 1510 में सिर्फ जीतता है, है ना, ये तो 1510 में जीतता है। रोहित कुमार जय हिंद सर, जय हिंद। सृजन राय एंड हाँ नीनो डी कुन्हा, बिल्कुल इस चीज को ध्यान में रख लीजिएगा। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, हमेशा आते रहे हैं, ये कोई पहली बार नहीं है, इसलिए मैं इन प्रश्नों को लाता हूं और फिर एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपकी चीजें बेहतरीन हो सके। लाइक करिए सारे लोग, 14 लोग जुड़े हो, लाइक 10 है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग इसको लाइक करिए और शेयर कीजिए सारे लोग, है ना। आठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं कि हमारा आठवां प्रश्न किसकी बात करता है। आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम लोग आगे, क्या बात करता है? बात कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रयाग में 5 साल में एक धार्मिक सभा करता था? आंसर दीजिए, क्या वो अशोक था, क्या वो हर्षवर्धन, क्या वो कनिष्क या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य था? इसका आंसर तो आपको देना ही पड़ेगा। Rohit Kumar sir admit card कब आया? एडमिट कार्ड जल्दी ही आएगा, चेक करते रहिएगा, है ना, चेक करते रहिए। इसका आंसर अभी दीजिए। अभी जिस चीज के लिए आप यहाँ पे खड़े हो वो चीज कंप्लीट करिए। जब मैं सेशन कंप्लीट करने लगूंगा तो आपका जो भी प्रश्न होगा आप मेरे सामने रख दीजिएगा। अभी तो यहाँ पे आप इसका आंसर दीजिए, है ना। आदर्श केसरी का आंसर आ रहा है, थैंक, सुनील राज बोल रहे हैं thank you so much sir, thank you. Adarsh Kesari का आंसर बी है, हर्ष जवाल भी, अ, हर्ष जायसवाल भी बी दे रहे हैं, आदर्श केसरी हर्षवर्धन बता रहे हैं, अंकित पाल बी दे रहे हैं, अपना ब्रजेश राजपूत सी दे रहे हैं, अभिषेक यदुवंशी सी दे रहे हैं, रोहित कुमार बी, ममता वर्मा डी, हिमांशु मिश्रा डी। चलिए आइए इसका आंसर देख लेते हैं। चलिए आइए इसका आंसर हम लोग क्या करते हैं देख लेते हैं। आपको पता ही होगा कि बहुत धार्मिक व्यक्ति था। कौन? बहुत धार्मिक व्यक्ति थे हमारे हर्षवर्धन। कौन? हर्षवर्धन बहुत धार्मिक व्यक्ति थे। अगर आप इलाहाबाद के अंदर हैं, अगर वर्तमान में आप इलाहाबाद के अंदर है, अगर आप संगम की तरफ, परेड की तरफ जाते हुए जाते होंगे तो आपको एक चुंगी पड़ता होगा, चुंगी नाम है, है ना। वहां पे आपको एक मूर्ति दिखती है जिसमें ऐसे लेकर के कलश एक व्यक्ति खड़ा हुआ है, है ना, एक व्यक्ति खड़ा हुआ है। वे व्यक्ति कोई और नहीं, वही हर्षवर्धन है। वही क्या है? राजा हर्षवर्धन है। समझ रहे हैं बात को? वो हर्षवर्धन है। उनकी मूर्ति बनाई इसलिए गई थी क्योंकि वो संगम में आते थे, अपने प्रयागराज में आते थे और पांच साल में एक बार आते थे और जो धार्मिक सभा है उसका आयोजन किया करते थे। उसमें वो अपना सर्वस्व क्या करते थे? दान करते थे। लगभग चीजें वो दान करके चले जाते थे, है ना, इसीलिए वो इसके लिए जाने जाते हैं। तो प्रयाग में पांच साल में धार्मिक सभा कौन करते थे? वो करते थे राजा हर्षवर्धन। इसको याद रखिएगा, है ना, इसको याद रखिएगा। ऐसे प्रश्न आपसे पूछा जाता रहा है। रोहित कुमार का भी आंसर बी है, आदर्श का बी, मोहित यादव डी नहीं होगा, इसका आंसर भैया बी होगा, ठीक है ना। कोई बात नहीं, गलती यहां कर लीजिए, मैं दस बार बोल चुका हूं, गलती यहां कर लीजिए, आपके लिए बेहतर है। गलतियां यहां पे करेंगे सीख जाएंगे, गलतियां यहां पे करेंगे सीख जाएंगे, वहां करेंगे तो एग्जाम से बाहर कर दिए जाएंगे। इस चीज को दिमाग में डाल लीजिए। तो जितनी गलती प्रैक्टिस सेट में आप कर लेंगे उतना ही आप परफेक्ट बनते चले जाएंगे। तो सारे लोग जुड़िए, सारे लोग जल्दी से जल्दी जुड़िए, है ना। अगले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। हमारा नौवां प्रश्न किसकी बात करता है? नौवां प्रश्न हमारा है, बेहतरीन प्रश्न है हमारा कि किस ग्रह को सुबह का था, तारा कहा जाता है? किस ग्रह को सुबह का तारा कहा जाता है? क्या शनि को, क्या शुक्र को, या बृहस्पति को, या बुध को? आंसर छाप दीजिए तुरंत, इसका आप लोग आंसर छापिए। अभिषेक यदुवंशी का सबसे पहले आंसर आया है बी, अंकित पाल आंसर दे रहे हैं ए, अंकित पाल आंसर दे रहे हैं एक, रोहित कुमार आंसर इसका दे रहे हैं B, Abhishek Yaduvanshi B, Mohit Yadav okay sir, हाँ ओके सर, आंसर दीजिए इसका अपना। Brajesh Rajput B, B B, Hardik Pandey इसका ए दे रहे हैं आंसर, ममता वर्मा डी दे रहे हैं, रोहित कुमार बी, हार्दिक पांडे ए। चलिए देख लेते हैं इसका आंसर क्या होता है। मैं ग्रहों से रिलेटेड हर एक सेशन में एक प्रश्न जरूर से जरूर लाता हूं और हर बार पूरा सही से एक्सप्लेन करता हूं। क्यों लाता हूं, आखिर जरूरत क्या है ये बताइए। क्या मैं पागल हूं, है ना? ऐसा तो है नहीं है। इसलिए लाता हूं क्योंकि आपके एग्जाम में सिर्फ एक ही प्रश्न पूछा जाता है, प्लेनेट से रिलेटेड एक ही प्रश्न पूछा जाता है, वो कोई भी चीज पूछ सकता है। इसीलिए मैं हर बार बदल बदल के आपके लिए लाता रहता हूं। तो इसका आंसर सही होगा शुक्र को। मैंने इससे पहले वीनस को, बी इसका सही आंसर क्या होगा? इसे भोर का तारा या सुबह का तारा भी कहा जाता है। भोर को गांव में सुबह ही बोलते हैं ना कि भोर हो गई, हो गई ना भोर, प्रातः काल का तारा भी बोला जाता है। इस चीज को दिमाग में आप डाल लीजिए। इसे, इसे पृथ्वी की, इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन, इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी बोला जाता है, इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। अभिषेक डी दे रहे हैं, अभिषेक जी इसका आंसर डी नहीं होगा, इसका आंसर बी होगा, है ना। बुध, बुध जो है वो सबसे छोटा ग्रह है। क्या है वो? सबसे छोटा ग्रह है। सबसे छोटा ग्रह अगर आपसे पूछेगा तो आप आंसर मारेंगे बुध। और अगर सूर्य के सबसे नजदीक, सूर्य के सबसे नजदीक भी यही है, सूर्य के सबसे नजदीक भी क्या है? यही ग्रह है, बुध ग्रह ही है। इस चीज को आप देख लीजिए, जान लीजिए। हाँ, सिस्टर बोला जाता है किसको? वीनस को बोला जाता है। किसकी सिस्टर? अर्थ की सिस्टर, ठीक है, जुड़वा बहन है। और बृहस्पति जो है वो अपने सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है, सबसे बड़ा ग्रह है। शनि, शनि सर्वाधिक, शनि के पास सर्वाधिक सैटेलाइट हैं, मतलब सर्वाधिक उपग्रह किसके पास हैं? शनि ग्रह के पास सर्वाधिक उपग्रह हैं, ठीक है। तो इनमें जो मैंने एक्स्ट्रा आपको बताया, इस चीज को अपने दिमाग में डाल लीजिए। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते रहते हैं। ये प्रश्न गलत हो गए तो आप बाहर हो जाएंगे, क्योंकि कोई दूसरा इन प्रश्नों को सही करके चला जाएगा और वो मेरिट बढ़ा देगा, और आप मेरिट में नहीं आ रहे हैं तो आप मेरिट से बाहर हो जाएंगे, ठीक है ना। समझ में आ रहा है ना चीजें? समझ में आ रही चीजें तो यस लिख दीजिए एक बार। जितने भी बच्चे हैं सारे लोग यस कमेंट कर दीजिए अगर चीजें समझ में आ रही हैं तो। चीजें समझ में आ रही हैं तो यस कमेंट कीजिए। सर आप पानी पी लीजिए। <laughs> कोई बात नहीं, मैं पानी पी लूंगा, है ना। आप यस कमेंट कीजिए अगर आपको चीजें समझ में आ रही है तो बताइए। आदर्श केसरी के आंसर बी आ रहा है, हाँ बिल्कुल इसका आंसर बी होगा। सृजन राय यस, हाँ ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है। इसी तरह लगे रहिए, इसी तरह लगे रहिए, विश्वास मानिए अगर आप लगे रह गए ना, दो महीने सिर्फ लगातार दे दीजिए, लगातार दो महीने आप दे दीजिए, समर्पित कर दीजिए हम लोग के प्रति और अपने प्रति भी समर्पित हो जाइए। विश्वास मानिए आपके अगर सीने में, आपके अगर, अगर आप वर्दी नहीं पहन लेते हैं तो मेरा नाम बदल दीजिएगा आप। अगर आपको वर्दी नहीं मिलती तो आप नाम बदल दीजिएगा। सिर्फ दो महीने, दो से तीन महीने की सिर्फ मैं बात कर रहा हूं। आगे आने वाला जो एग्जाम है वो तो है ही है, उसके लिए तो ये आपकी चीजें चली रही हैं, है ना। बस लगे रहिए, होगा जरूर से जरूर होगा आपका हर एक चीज। चलिए आगे अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। दसवां प्रश्न किसकी बात करता है? देखिए ये थोड़ा सा बेहतरीन प्रश्न है, ऐसे प्रश्न भी पूछा जाता है, ऐसे प्रश्न भी आते हैं। मैंने क्या कहा ना कि मैं नीचे लेवल का भी और ऊपर लेवल का भी, मतलब हाई लेवल और लोअर लेवल जो भी है सारे प्रश्न कराऊंगा, ताकि कठिन से कठिन आए, सरल से सरल आए, तो भी वो आपसे छूटने ना पाए।
हिमांशु मिश्रा 24 को एग्जाम है, तो 24 के लिए तो परेशान है आपके लिए, ये ये 24 के लिए ही तो परेशान है। क्या 24 के बाद जीवन समाप्त? ऐसा तो है नहीं है। मेरी कामना यही है कि 24 को सारे लोग जो एग्जाम देने जा रहे हैं वो सिलेक्ट हों, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो क्या जीवन समाप्त? ऐसा तो है नहीं है, चीजें फिर आगे आएंगी, है ना। तो मैं उसकी बात कर रहा हूं, पॉजिटिव वे में आप लीजिए इसको, निगेटिव वे में ना ले जाइए। तो आंसर आ रहा है अंकित पाल इसका आंसर दे रहे हैं सी, अभिषेक यदुवंशी डी दे रहे हैं, विकास निषाद डी दे रहे हैं, हार्दिक पांडे डी, अपना ब्रजेश राजपूत ए दे रहे हैं, रोहित कुमार बी दे रहे हैं, अन्नपूर्णा त्रिपाठी डी, अन्नपूर्णा त्रिपाठी का आंसर डी आ रहा है। मतलब लगभग लोग जो है इसका आंसर क्या दे रहे हैं, डी। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में जो तट है, उसके मध्य जो तट है उसको क्या बोला जाता है? क्या कोंकण, क्या कोरोमंडल, या पूर्व तट, या मालाबार तट? तो एक चीज याद रखिए, रोहित कुमार का आंसर बी आ रहा है, तो जिसका भी आंसर इसमें बी आ रहा है वो क्या है, एकदम सही है। इसका आंसर सही होगा बी। मैंने क्या बताया कि लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। इस मैप को ध्यान से देखिएगा, मैं बना रहा हूं, ठीक है। देखिए ये रहा आपका भारत, ठीक है, ये आपका भारत रहा। अब याद रखिएगा, इसको हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं पूर्वी, इसको बोलते हैं पश्चिमी तट। क्या बोलते हैं? पश्चिमी तट, ठीक है, इसको बोलते हैं पश्चिमी तट। और इधर वाले को बोलते हैं हम लोग पूर्वी तट। क्या बोलते हैं? पूर्वी तट। तो जो पूर्वी तट है तो उसमें जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु वाला क्षेत्र है, इसको हम बोलते हैं कोरोमंडल तट। क्या बोलते हैं? कोरोमंडल तट इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और जो पश्चिमी तट है वहां पे केरल और कर्नाटक और गोवा से लगा हुआ जो क्षेत्र है उसको हम बोलते हैं मालाबार तट। क्या बोलते हैं? मालाबार तट, है ना। इसको क्या बोलते हैं? मालाबार तट। तो इस चीज को आप याद रखिएगा, इसको बिल्कुल भी भूलिएगा नहीं। सर मैं भी सही सोच रहा था, बिल्कुल बिल्कुल। आदर्श सिंह 4 सितंबर को एग्जाम है, वही तो बोल रहा हूं, आप लोग लगे रहिए, एग्जाम निकलेगा, है ना। nda में कम से कम 200 नंबर का वेटेज होता है सेकंड पेपर में, 200 नंबर का। इस चीज को दिमाग में रख के जीएस पढ़िए आप लोग। और जो जीएस को निगलेक्ट करता है भाई, एग्जाम भी उसको निगलेक्ट कर देता है, है ना। जीएस सिर्फ काम में नहीं आता आपके एग्जाम में, जब आप एसएसबी में जाएंगे, इंटरव्यू में जाएंगे, जीडी में जाएंगे, वहां पे काम आता है। जीएस जब पढ़ते हैं, जब कंसेप्ट के साथ पढ़ते हैं, फैक्ट की बात मैं नहीं कर रहा हूं, जब कंसेप्ट के साथ पढ़ते हैं तो आपके अंदर एक भावनात्मक विकास होता है। आप अपने देश को, समाज को, इतिहास को समझ पाते हैं, है ना, चीजों को क्या कर पाते हैं, समझ पाते हैं। इससे क्या होता है, जब चीजें आप समझेंगे तो इंटरव्यू में भी आप अपने विचार रख पाएंगे अच्छे तरह से चीजों को समझ के, जान करके। इसीलिए आपके सिलेबस में जीएस भी मेंशन किया गया है। आपको क्या लगता है कि हर चीज क्या फालतू है? कोई भी चीज फालतू नहीं डाली जाती है। यूपीएससी तो बिल्कुल कदापि नहीं डालता, है ना, फालतू नहीं है, वो आपके व्यक्तित्व विकास के लिए है। व्यक्तित्व का विकास होगा तो आप हर जगह पे परचम लहरा देंगे, है ना। उसके लिए आप यहाँ पे तैयारी करते रहिए, जुड़े रहिए। तो इसका आंसर सही होगा, क्या सही होगा? बी इसका सही आंसर होगा। देखो पूर्व तट, पूर्व तट में, पूर्व तट में सिर्फ यही अकेले नहीं है। पूर्व तट अगर मैं बोलूंगा तो आंसर गलत हो जाएगा। उसने लिखा हुआ है कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु वाला क्षेत्र सिर्फ, है ना, उसने सिर्फ बात कर रहा है वो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु वाला क्षेत्र। और पूर्व तट में उत्कल तट भी आता है। क्या आता है? उत्कल, उत्कल तट भी आता है, उत्कल तट भी आता है। और उत्कल तट कहां से संबंधित है? वो उड़ीसा वाला जो क्षेत्र है उससे लगा हुआ जो क्षेत्र है वो उत्कल तट बोला जाता है, है ना। तो पूर्व तट में और भी तट शामिल हैं, इसीलिए इसमें स्पेसिफिक लिख दिया है ये कि आंध्र प्रदेश और तमिल तमिलनाडु से लगा हुआ जो क्षेत्र है उसकी बात। अंकित पाल क्लियर है? अंकित पाल बोल रहे क्लियर, ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि ग्यारहवां प्रश्न हमारी किसकी बात कर रहा है। ग्यारहवां प्रश्न बोल रहा है कि विश्व का सूक्ष्मतम मरुस्थल, ड्राइएस्ट डेजर्ट कौन सा है? क्या वो गोबी है, थार है, सहारा है या अटाकामा है? अटाकामा, ये फ्लोर यहाँ पे नहीं होता, अटाकामा का मतलब अटाकामा ही होता है इंग्लिश में भी। इसका आंसर आप लोग छाप दीजिए। इसका आंसर, अरे कोरोमंडल का अर्थ, अब ये तुम एक चीज बताओ, एक चीज बताओ, कुछ चीजें होती है जिनका अर्थ किसी को पता नहीं होता। अगर अर्थ होता तो मैं जरूर से जरूर आपको बताता, है ना। अगर अर्थ निकलता भी है तो मैं आपको बताऊंगा, अर्थ नहीं पूछता और ना अर्थ कोई बताएगा। अर्थ क्या, कोरोमंडल किसी का नाम है, है ना, किसी का नाम है, अब नाम का अर्थ कोई नहीं पूछने वाला, समझ रहे हैं ना बात को आप। अब मालाबार का अर्थ बता दी, उत्कल का अर्थ बता, जगह होगी, ऐसा कुछ हो गया होगा सारी चीजें, ठीक है। हार्दिक पांडे आंसर डी दे रहे हैं, आलोक सी वाला सही है। आलोक कुमार जी सी वाला सही नहीं होगा, मैंने उसके पीछे का कारण भी आपको बता दिया। अगर उड़ीसा भी शामिल होता और किस तब अगर दिया होता तब सही हो जाता सी, है ना। उड़ीसा भी तो पूर्वी तट के तहत आता है कि सिर्फ केवल और केवल आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु ही है। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में कोरोमंडल तट लगा हुआ है, इस चीज को दिमाग में डाल लीजिए, कंफ्यूज नहीं होइए मेरे बच्चे, नहीं आप परेशान हो जाएंगे। इस चीज को समझिए, टीचर की बात भी सुनना शुरू कीजिए तभी बेहतर कर पाएंगे, है ना। अगर टीचर से गलतियां हो रही हैं तो आप बताइए, अच्छी बात है, लेकिन टीचर अगर आपको प्रेशराइज करके बोल रहा है कि नहीं यही होगा तो उसकी बात भी आपको माननी चाहिए।
हर्ष जायसवाल का सी आ रहा है, सृजन आंसर दे रहे हैं Thar. Abhishek Yaduvanshi D, Harsh Jaiswal C, Srijan Rai Thar, Srijan Rai B, Adarsh Singh D, Srijan Rai B, Rohit Kumar D. जल्दी जल्दी आंसर छापिए और सेशन को लाइक कर दीजिए, कम से कम जितने लोग हैं उतने लोग तो लाइक करिए। रोहित कुमार का भी आंसर डी आ रहा है, सृजन राय बी बी बी। जितने लोग हैं बच्चे सारे लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, है ना, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। जितने लोग आप जुड़ेंगे उतना ही अच्छा लगता है। North America, Adarsh Kesari North America, <laughs> बिल्कुल बिल्कुल नॉर्थ अमेरिका समझ सकता हूं मैं, अटाकामा। चलिए आइए इसका प्रश्न का आंसर देख लेते हैं कि हम लोग इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा, सूक्ष्मतम की बात कर रहा है, ड्राइएस्ट की बात कर रहा है, सही होगा डी, अटाकामा। अटाकामा मरुस्थल जो है वो आपका जो है वो चिली वाला क्षेत्र जो है, चिली वाला क्षेत्र जो कहां पे है, जो पाया जाता है नॉर्थ नहीं साउथ अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका जो है, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, वहां पे पाया जाता है अटाकामा मरुस्थल। और ये ड्राइएस्ट मरुस्थल है पूरे विश्व का, ड्राइएस्ट मरुस्थल है, है ना, ड्राइएस्ट मरुस्थल है ये विश्व का, याद रखिएगा। और जो थार मरुस्थल है वो भारत का मरुस्थल है और इसे सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल, जहां पे सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है, सर्वाधिक जनसंख्या जहां पे निवास करती है, वैसा मरुस्थल अगर आपसे पूछे तो उस मरुस्थल का नाम है थार मरुस्थल। आपको पता ही होगा कि उत्तरी अफ्रीका वाला क्षेत्र जो है वहां पे पाया जाता है, क्या पाया जाता है? सहारा मरुस्थल, जो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा। और जो गोबी मरुस्थल है ये मंगोलिया वाला क्षेत्र में पाया जाता है, ये मंगोलिया वाला जो क्षेत्र है वहां पे पाया जाता है, चीन के ऊपर वाला जो क्षेत्र है, चीन के ऊपर मंगोलिया है, वहां पे पाया जाता है गोबी मरुस्थल। चलिए चलते हैं अपने अगले बारहवें प्रश्न की तरफ कि बारहवां प्रश्न हमारी क्या बात करता है। ठीक है, इसका आंसर देख लीजिए, सारी चीजें आप देख लीजिए, एक एक चीज एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पे। अगला है आपका ब्रिटिश गवर्नर जिसे नाइट ऑफ अर्कोट कहा जा, कहा जाता है, वह कौन है? क्या वो रॉबर्ट क्लाइव था, क्या वो हेस्टिंग या कार्नवालिस या फिर वेलेजली? जल्दी से जल्दी आंसर छाप दीजिए इसका, बेहतरीन प्रश्न है, nda में तो छपेगा ही छपेगा और जो एग्जाम है उनमें भी ये छपेगा। इसका आंसर आप लोग दे दीजिए, तुरंत आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए इसका।
आंसर का मैं इंतजार कर रहा हूं। हिमांशु मिश्रा का सबसे पहला आंसर आया है, वो दे रहे हैं सी। और अंकित पाल जी बता रहे हैं answer A, Adarsh Kesari B, Vikas Nishad C V C, C V C, C V C, ये क्या है? सी वी सी, सही से आंसर छापो। अभिषेक यदुवंशी ए दे रहे हैं, हिमांशु मिश्रा सर सी, और हार्दिक पांडे ए, हार्दिक पांडे ए, हर्ष जायसवाल का ए, हर्ष जायसवाल का ए। चलिए ठीक है, इसको देख लेते हैं कि आखिर इसका आंसर क्या होगा। नाइट ऑफ अर्कोट, देखो अर्कोट नाम है जगह का, अर्कोट क्या नाम है? अर्कोट नाम है जगह का, और नाइट मतलब होता है योद्धा, मतलब अर्कोट का योद्धा किसे कहा जाता है, यही आपसे पूछ रहा है। तो इसका सही आंसर होगा रॉबर्ट क्लाइव। क्या होगा? Robert Clive. आपको पता है कि अर्कोट का जो युद्ध हुआ था वो कर्नाटक युद्ध का क्या था? विस्तार था। कर्नाटक युद्ध का विस्तार था, है ना। जो द्वितीय कर्नाटक युद्ध था, सेकंड कर्नाटक युद्ध था, उसका विस्तार था। और कर्नाटक युद्ध जो लड़ा गया था वो ब्रिटिश, वो ब्रिटिश कंपनी, ब्रिटिश कंपनी और फ्रांसीसी जो कंपनी है उसके मध्य लड़ा गया था, है ना, उसके मध्य लड़ा गया था, ठीक है। तो इसी में इसकी विजय किसकी होती है? ब्रिटिश की होती है, ब्रिटिश की। और वहां पे सेनापति कौन होता है? रॉबर्ट क्लाइव होता है। और बहुत ही बहादुरी से ये युद्ध को जीतता है फ्रांसीसियों से, इसीलिए इसे नाइट ऑफ अर्कोट, मतलब अर्कोट का योद्धा इसको बोला जाता है। याद रखिएगा आंसर इसका क्या होगा? आंसर इसका सही होगा रॉबर्ट क्लाइव। आपको पता नहीं होगा रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न, स्वर्ग से उत्पन्न सेनापति क्या बोला जाता है? स्वर्ग से उत्पन्न सेनापति भी रॉबर्ट क्लाइव को बोला जाता है। रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेनापति भी बोला जाता है। याद रखिएगा, इसको छाप लीजिएगा। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग था। कॉर्नवालिस जो था स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत करता है। स्थायी बंदोबस्त जो भू राजस्व से संबंधित था उसकी शुरुआत कॉर्नवालिस करता है। वेलेजली को सहायक संधि के रूप में जाना जाता है। इसने सहायक संधि की शुरुआत ब्रिटिश कंपनी में की थी, ठीक है। सेनापति, बिल्कुल सेनापति, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर सही होगा ए। और जो चीजें हैं उसको भी आप लोग देख लीजिए, सुन लीजिए, समझ लीजिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। चलिए तेरहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं कि तेरहवां प्रश्न हमारी किसकी बात करता है। मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक का क्या नाम था? अभी जब मैं डिस्कशन कर रहा था तो मैंने आंसर बताया था। अब ये आंसर तो गलत आपका नहीं होना चाहिए। क्या अकबरनामा था, क्या पृथ्वीराज रासो था, इंडिका या अर्थशास्त्र? जल्दी से आंसर छाप दीजिए, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से आंसर इसका छाप दीजिए, क्या होगा इसका आंसर?
आंसर दीजिए, आंसर दीजिए सी। अभिषेक यदुवंशी का आंसर सी आ रहा है। हिमांशु वर्मा बता रहे हैं इंडिका, अभिषेक यदुवंशी सी, बिल्कुल बिल्कुल। सारे लोग आंसर छापिए जितने भी लोग हैं। आलोक कुमार का आंसर बी आ रहा है, विकास निषाद सी, हार्दिक पांडे सी, हार्दिक पांडे सी, आदर्श सिंह का सी आ रहा है, है ना। जल्दी से जल्दी इसका आंसर छापिए, गलत नहीं होना चाहिए। ममता वर्मा का सी आ रहा है, सृजन राय का सी आ रहा है, आलोक कुमार सर बी, पृथ्वीराज रासो। जल्दी जल्दी आंसर छापिए, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं कि क्या है आखिर, है ना। चलिए, इसका आंसर जो होगा वो सही होगा इंडिका। क्या सही होगा? इंडिका। अभी इससे पहले जो मैं प्रश्न सॉल्व किया था जिसमें अर्थशास्त्र किसने लिखी है इसकी बात किया, वहां पे मैंने ये भी बताया कि मेगास्थनीज जो है वो इंडिका नामक पुस्तक लिखता है। आप लोग थोड़ा ध्यान से सेशन को देखिए, इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप लोग ये मजाक में मत लीजिए, जब तक पढ़ाई कर रहे हैं मजाक में नहीं कीजिए, समझ रहे हैं ना बात को, मजाक में बिल्कुल भी मत कीजिए। आप समझ, आप इस चीज को समझिए, ये आपका जीवन बदल सकती है हमेशा के लिए, है ना। इसका आंसर सी होगा अभिषेक, बिल्कुल इसका आंसर सी सही होगा। इंडिका इसका आंसर सी सही होगा। मैंने बताया है कि अकबरनामा अबू फजल द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? अबू फजल द्वारा लिखी गई है, अबू फजल द्वारा लिखी गई है अकबरनामा। और पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई, चंद बरदाई द्वारा लिखी गई है पृथ्वीराज रासो। इंडिका आपको पता ही है मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई है ना, मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और अर्थशास्त्र पता ही है कि चाणक्य ने लिखा है। इन चारों नामों को ध्यान में अपने दिमाग में बसा रसा लीजिए, बसा लीजिए, इनको एकदम से उतार लीजिए दिमाग में, क्योंकि ये अगर गलत हो गए तो फिर मैं बता चुका हूं कि आप बाहर हो जाएंगे एग्जाम से, बिल्कुल भी बिल्कुल बाहर हो जाएंगे एग्जाम से, बाहर नहीं होना है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चौदहवां प्रश्न किसकी बात करता है? बेहतरीन प्रश्न है, पूछ रहा है संविधान की, भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? आत्मा किसे कहा जाता है? क्या प्रस्तावना को, मूल अधिकार को, नीति निर्देशक तत्वों को, या उपयुक्त में से सभी? जल्दी से आंसर इसको छाप दीजिए। आलोक कुमार का आंसर आ रहा है सी। आलोक कुमार ने इसका आंसर दिया है सी, नीति निर्देशक तत्व को बता रहे हैं ये। विद्यांश कुमार आंसर बी बता रहे हैं, आदर्श सी डी बता रहे हैं, आदर्श केसरी ए बता रहे हैं, अभिषेक यदुवंशी बी बता रहे हैं, ममता वर्मा ए बता रहे हैं, Srijan Rai B A, Abhishek Yaduvanshi B, Hardik Pandey A, Abhishek Yaduvanshi B, Sanjay Verma B, Himanshu Mishra B A, sorry ए। चलिए ठीक है, इसका आंसर देख लेते हैं। अगर आपने पॉलिटी क्लास ली है, इससे पहले के सेशन भी लिए हुए हैं, तो मैंने वहां पे सारी चीजें एक्सप्लेन की थी। आपको पता होगा कि जो प्रस्तावना है उसको हमारे संविधान सभा में कब रखा गया था? 13 दिसंबर को, है ना। 13 दिसंबर 1946 को जे एल नेहरू द्वारा रखी जाती है, है ना। और ये बाईस जनवरी, 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से पारित कर दी जाती है और यही हमारी प्रियम्बल बन जाती है। उद्देश्य प्रस्ताव ही हमारा क्या बन जाता है? प्रियम्बल बन जाता है, ठीक है। तो इसको, प्रस्तावना को भारतीय संविधान की क्या बोला जाता है? आत्मा। भारतीय संविधान की आत्मा किसे बोला जाता है? भारतीय संविधान की आत्मा बोला जाता है प्रस्तावना को। अगर आपसे ये पूछ ले प्रश्न में, अगर आपसे प्रश्न में ये पूछे कि बी आर अंबेडकर, मतलब बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जी द्वारा कही गई किस चीज को आत्मा, संविधान की किस चीज को भीमराव अंबेडकर द्वारा आत्मा बोला गया है, तो उसका आंसर होगा अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 जो किसकी बात करता है? रेमेडीज की बात करता है, संवैधानिक उपचारों की बात करता है, है ना। जो संवैधानिक उपचारों की बात करता है वो किससे संबंधित है? संवैधानिक उपचारों से संबंधित है और उसको भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान की आत्मा बोला हुआ है। कंफ्यूज नहीं होइएगा। अगर आपसे सिर्फ पूछे कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे बोला गया है तो इसका आंसर सही होगा प्रस्तावना। अगर ये पूछे कि भीमराव अंबेडकर जी ने किसे भारतीय संविधान की आत्मा कहा है तो आंसर होगा अनुच्छेद 32। बिल्कुल अनुच्छेद 32, ठीक है। तो यहां पे आंसर सही होगा आपका ए। और आगे जो चीजें एक्सप्लेनेशन में थी उसको भी ध्यान में रखिएगा। चलते हैं अपने आज के लास्ट प्रश्न की तरफ। आज का लास्ट प्रश्न है ये आपके लिए, है ना। और बढ़ चढ़ के इस पे क्या दीजिए, कमेंट दीजिए। ऐसे प्रश्न तो आते ही हैं, प्रीवियस उठा के पन्ना पलट लीजिए बस एक बार, अगर आपको ना दिख जाए ऐसे प्रश्न तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, है ना। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर से जरूर आते हैं। जिसने कर लिया 4 नंबर अपनी मार्कशीट में उसने जोड़ लिया, और जिसने जोड़ लिया वो दुख जान सकता है भाई, वो दुख जानता है जो 4 नंबर से फेल हुआ है। समझ सकते हैं ना बात को आप। जो 4 नंबर से फेल हुआ एग्जाम में वो इन दुख को समझ सकता है। मैं नहीं चाहता कि आपके साथ ये घटनाएं घटें, तो कृपया कर यहां पे आप समझिए, है ना। इसका आंसर छापिए। भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था? क्या ह्यूएनसांग था, इत्सिंग था या फायान था? जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी से जल्दी। अभिषेक यदुवंशी ए, विकास निषाद आप, अरे आप, हिमांशु मिश्रा सी, सृजन ए, हिमांशु मिश्रा सी, हार्दिक पांडे डी, चीनी यात्री की बात हो रही, सृजन राय ए, हिमांशु मिश्रा सी। चलिए मिला जुला आंसर आ रहा है इसका, मिला जुला मुझे आंसर आदर्श के, आदर्श सिंह का आंसर सी आ रहा है, अभिषेक शर्मा का आंसर सी आ रहा है। चलिए ठीक है, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो जिन्होंने भी सी आंसर दिया है वो क्या है, वो सही है। जो फाह्यान है वो पहला चीनी यात्री है जो भारत की क्या करता है, यात्रा करता है। किसके काल में आता है? वो चंद्रगुप्त, वो चंद्रगुप्त जो थे द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय, मतलब गुप्त साम्राज्य जो था, गुप्त साम्राज्य उस टाइम पे आते हैं। वहां शासक कौन रहता है? चंद्रगुप्त द्वितीय। उसके शासनकाल में कौन आते हैं? फाह्यान आता है पहला। उसके बाद आता है ह्वेन सांग, ये आता है हर्षवर्धन के काल में। कब आता है? हर्षवर्धन के साम्राज्य में आता है ह्वेन सांग। उसके बाद आता है इत्सिंग। तो आपसे चीनी यात्रियों का क्रम भी पूछ सकता है कि पहले कौन आया और सबसे बाद में कौन आया। तो क्रम ऐसे लगाइएगा, सबसे पहले लिखिएगा फाहियान, क्या? सबसे पहले फाहियान, फिर वेन सांग, है ना, फिर वेन सांग, और फिर आता है इत्सिंग, फिर आता है इत्सिंग, ठीक है ना। तो ऐसे आपसे क्रम लगाने के लिए भी पूछ सकता है। इस क्रम को याद रखिएगा, इस क्रम को बिल्कुल भी नहीं छोड़िएगा, ठीक है ना। ये भूलेगा तो नहीं ना अब आपसे, ये भूलना भी नहीं चाहिए। सारे लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ये भूलना भी आपसे नहीं चाहिए। अगर आपसे ये पूछे कि यात्रियों का राजकुमार किसे बोला जाता है तो आप क्या बोलेंगे? उसका नाम है ह्वेनसांग। इसे यात्रियों का, यात्रियों का राजकुमार बोला जाता है, इसे यात्रियों का राजकुमार बोला जाता है। इसकी जो पुस्तक है, इसकी जो पुस्तक है इसका नाम है सी यू की। इसने पुस्तक का जो नाम लिखा है उसका नाम है सी यू की, ठीक है। आपके जैसा जी जी के कौन पढ़ा सकता है? वाह sir, thank you, thank you. नहीं भूलेगा सर जी, बिल्कुल ये भूलना भी नहीं चाहिए। आप लोग जुड़े रहिए, पूरी मेहनत करता हूं कि आपको अच्छी तरह से चीजें समझा सकें। और एक चीज याद रखिएगा, बहुत ही जल्द, बहुत ही जल्द आप लोग का एग्जाम लगा हुआ है तो करंट अफेयर्स आपका छूट जा रहा है, ठीक है ना। तो बहुत ही जल्द दो तीन दिन के अंदर मैं क्या करूंगा, तो मंथली पूरा करंट अफेयर्स कवर करके एक वीडियो में आपको दे दिया करूंगा, और आपको लाइव रहना होगा उसमें, है ना, उसमें आपको लाइव रहना होगा। वहां पे आपको एक पूरा पीपीटी के फॉर्म में सारी चीजें मिलेंगी, आप उसको लिख भी सकते हैं, अपने नोट्स में बना भी सकते हैं, हर एक चीज कर सकते हैं, उसका पीडीएफ भी आपके पास उपलब्ध हो जाएगा। तो जब सबसे पहले पढ़ाऊंगा तो जून माह का पूरा करंट अफेयर्स जिस दिन पढ़ाऊंगा, जितने भी जून माह की घटनाएं हैं जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं उसको पूरा कवर करूंगा। और जब जुलाई पूरी होगी तो अगस्त में जुलाई माह का पूरा कंप्लीट कर दूंगा, है ना। जुलाई में अगस्त माह का पूरा का, मतलब अगस्त में जुलाई माह का पूरा कंप्लीट कर दूंगा। तो ये दो चीजें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी, है ना। फिर धीरे धीरे इसी तरह अपना सेशन चलता रहेगा। तो आप सारे लोग जुड़िएगा।
विकास निषाद बोल रहे हैं, सत्य की राह पर चलना सिखाते हैं, जीवन के संघर्षों से लड़ना सिखाते हैं, कोटि कोटि नमन है उन सभी शिक्षकों को जो हमें ईमानदारी से जीना सिखाते हैं। धन्यवाद। सैड स्टेटस वीडियो, हा हा, धन्यवाद धन्यवाद, बहुत अच्छी शायरी है, बहुत ही प्यारा। ये आप लोगों का जो दिल में रिस्पेक्ट है हम लोगों के लिए, यही हम लोग को मोटिवेशन देती है, है ना। आप लोग मोटिवेशन है हम लोगों का। मैं हमेशा ये चीज बोलता हूँ कि आप मोटिवेशन है हमारा, है ना। आप जैसे व्यक्ति, आप जैसे विद्यार्थी अगर हम लोगों को मिले तो बहुत अच्छा लगता है, है ना। रिस्पेक्ट देना ही सबसे अच्छी बात है, अच्छी बात है ये। विकास जय हिंद, सृजन जय हिंद, जय हिंद, भारत माता की जय। बिल्कुल, तो आज के लिए विदाई लेते हैं। करंट अफेयर्स वाली अपडेट याद रखिएगा, फिर हम लोग मिलेंगे आपसे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद। पढ़ाई मन से करिएगा, एग्जाम आपको क्रैक करना है, कोई रोक नहीं सकता। जय हिंद बच्चों, जय हिंद सृजन, जय हिंद, भारत माता की जय। बिल्कुल जय हिंद, जय हिंद। सर एंड कर दीजिए, सर एंड कर दीजिए सर।